मैं kamaljeet sehrawat की जेठानी हूँ।
आपके गाइडेंस के रूप में वो कैसे काम करते
और आंटी क्योंकि टीचर भी रही हैं तो आंटी को तो पता है इम्पोर्टेंस।
उन लोगों ने काम ही नहीं किया 5 साल का, उसका रिकॉर्ड देखिए उसने 5 साल में क्या काम किया है, सिर्फ अपनी प्रॉपर्टी बनाई है।
5 साल में उन्हें कुछ काम नहीं किया।
नमस्कार, मैं चिराग जैन और आप देख रहे हैं jhalko delhi. Kamaljeet Sehrawat को लेकर के हर कोई जानना चाहता है क्योंकि एक महिला के रूप में उन्होंने अपने काम के कारण वह जानी जाती है। तो इस समय हम जो है उनके कुछ फैमिली मेम्बर से बात करेंगे और ये जानेंगे कि kamaljeet sehrawat का जीवन कैसा रहा है। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि जब आपकी जो माता हैं kamaljeet sehrawat, वो एक बड़ा लोकसभा इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, आपके गाइडेंस के रूप में वो कैसे काम करते
मम्मा ने तो खैर हमेशा गाइड किया है और उन्होंने बचपन से पढ़ाया भी है। जब से वो पॉलिटिक्स में भी आई हैं, ऐसा नहीं है कि उन्होंने कम टाइम दिया है, चाहे रात को 1 बजे आती थी या 2 बजे आती थी, हमेशा पढ़ाती थी। बिजनेस साइड में रही हैं, मेरे पास भी कॉमर्स स्ट्रीम थी। 10th में, 12th में, कॉलेज में, मास्टर्स में, हर टाइम उन्होंने हमें पूरा टाइम दिया है। मेरे को और भाई को हर टाइम एक एक चीज़ पढ़ाई है। तो एज अ मदर उन्होंने हमेशा टाइम दिया है डिस्पाइट पॉलिटिक्स में रहने के भी।
क्या आपको भाई जितना ही प्यार मिलता है?
मेरे को ऐसा लगता है कई बार मेरे को भाई से भी ज़्यादा प्यार मिल जाता है, because मेरा भाई भी कई बार कहता है कि आप रिया से ज़्यादा प्यार करते हो, मेरे से कम करते हो। थोड़ा सा इनसिक्योरिटी वो भी फील कर जाता है, बट फिर उसको भी थोड़ा रिलैक्स करती हूँ कि नहीं हम दोनों इक्वल हैं। तो इक्वालिटी थोड़ी सी ये है कि मैं थोड़ी ज़्यादा हूँ, आर्यन थोड़ा सा कम हो जाता है।
यानी आप कह रहे हैं आपको ज़्यादा प्यार मिलता है। कि जब आप स्टडी करते हैं और अपनी मम्मी को सोशल वर्क करते हुए, पॉलिटिकल वर्क करते हुए देखते हैं तो कितनी इंस्पिरेशन मिलती है? आपको भी लगता है कि आप भी, आपने भी bjp का पटका डाला हुआ है, क्या आप भी bjp में जाएंगे आगे?
ये तो नहीं पता कि आगे जाऊंगी कि नहीं, पर हाँ मम्मी को देख के हमेशा मेरे को इतनी मोटिवेशन मिलती है, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि आप पूरे दिन इतना हार्ड वर्क करते हो, फिर भी आप फैमिली टाइम निकालते हो, और इतना थकने के बाद उन्होंने कभी नो नहीं किया अगर मेरे को कोई भी काम है उनसे, या इतना थक हार के भी मैं डैड और आर्यन हमेशा उनको सल्यूट करते थे कि कितना ही थक जाती है पर फैमिली टाइम हमेशा देती है। पर bjp में जाऊँगी कि नहीं कुछ गारंटी नहीं।
यानी अब ये पॉलिटिकल का आप नहीं सोच रहे, अभी क्या कर रहे हैं?
मास्टर्स कंप्लीट करी है अभी मैंने।
क्या नाम है मैम?
सुनीता सहरावत। मैं kamaljeet sehrawat की जेठानी हूँ।
तो आप तो लंबे समय से उन्हें जानते होंगे, ज्वाइंट फैमिली रही है तो आपने उनके हर काम को जाना होगा। वो घर पर कैसे काम करते थे, उनकी जिम्मेदारियों के कारण क्या घर में कभी प्रॉब्लम आई?
नहीं, बहुत अच्छी बहन है वो। मैंने भी उनको अपनी छोटी बहन की तरह ही समझा, उन्होंने भी हमें मुझे अपनी बड़ी बहन की तरह ही इज्जत दी है। और कभी भी, अभी 25-26 साल हो गए उनकी शादी को, तो ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आई कि हमें ये लगे कि हम बहन नहीं है या देवरानी जेठानी है। बहुत समझदार, बहुत सुलझी हुई महिला है वो, इतनी शिक्षित और समझदार महिला हैं। वो काम करना भी जानती हैं और करवाना भी जानती हैं।
अच्छा
जी, उन्हें पता है कि किससे क्या काम करवाना है और किससे करवाना है।
सबसे बड़ी उपलब्धियाँ कौन सी रही है जिनके कारण ना सिर्फ आपको बल्कि सभी को जो है प्रेरणा मिली हो?
उन्होंने जो ये स्ट्रीट लाइट का जो था उनको हटवा के और LED जो चेंज करवाई थी delhi में। और इसके बाद उन्होंने जो जैसे कबाड़ से और जो कबाड़ को ख़त्म करवा के मोनूमेंट्स वगैरह बनवाए जो सारे चौराहों पे, और सब कम से कम 14 चौराहे जो हैं हर एक फ्लाईओवर के नीचे जो थे उनको उनकी साफ सफाई करवा के और उनको रिनोवेशन कराया उन्होंने।
जी जी। आप कब से जानते हैं kamaljeet sehrawat?
मेरा जन्म हुआ है, मैं जब से जानती हूँ, क्योंकि मैं उनकी गोद में खेली हूँ। <laughs> मेरी बड़ी बहन है kamaljeet sehrawat जी, ठीक है।
अच्छा, ओके।
और ये लगा लो कि जो लाड प्यार है बड़ी बहन का, माँ की तरह ही होता है। उन्होंने अपनी बेटी की तरह मुझे रखा है और अभी भी रखती है, और मुझे पूरा विश्वास है आगे भी बेटी की तरह ही रखेंगी, ना कि बहन की तरह।
तो आपको इतना प्यार उन्होंने दिया है, क्या वो क्षेत्र के लोगों से भी इतने ही प्यार करते हैं?
सचमुच ये बात सच, इसमें कोई दोहराई वाली बात है ही नहीं, बिल्कुल सच्चाई है। वो सबको अपना ही समझती है। और भैया जो एक बार उनसे मिल जाता है ना, फिर वो उनसे दूर जाना ही नहीं चाहता है।
अच्छा,
उनमें इतने गुण हैं कि बता ही नहीं सकते हम, बताते बताते सुबह निकलाएगी।
तो क्या मतलब है 2008 में उन्होंने BJP में सबसे पहले इलेक्शन लड़ा था और तब से लेकर अभी तक वो चर्चाओं में रही है, तो उसी का कारण यही है कि वो एक बार कनेक्ट हो जाती है।
उसका कारण यही है क्योंकि वो सबके साथ लगाव है उनका। उनके लिए कोई बड़ा छोटा कोई नहीं है, ना किसी जात पात को मानती है वो, ना किसी धर्म को मानती है। उनके लिए सब समान है और वो अपना परिवार ही सबको समझती है। जैसे कहते हैं ना मोदी जी कि मोदी का परिवार, तो उनके लिए सब मोदी का परिवार ही है, कमलजीत जी का परिवार ही है।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम पिंकी है, मैं उनकी भाभी हूँ।
अच्छा, आप उनके भाभी हैं।
हाँ जी।
नरेंद्र मोदी देश के 10 साल से प्रधानमंत्री रहे हैं और दोबारा वही पीएम की जो है लीड कर रहे हैं, आपको कैसे लगते हैं?
नरेंद्र मोदी के बारे में तो क्या बोले, अब बच्चा बच्चा बोलता है, मेरी छोटी बेटी है वो ही मतलब घर पे जाऊंगी तब भी अब की बार 400 पार <laughs> फिर एक बार मोदी सरकार, तो मतलब हमारे तो घर में बच्चे बच्चे भी यही, तो क्या बोलूँ मोदी जी के बारे में, तो हर जगह जाते हैं, इतना अच्छा लगता है मोदी जी के बारे में सुनकर।
हाँ जी। आपको लगता है वो जब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनेंगे तो वो काम कर पाएंगे, क्षेत्र के लोगों की सुन पाएंगे, या फिर जो बड़े बड़े यहाँ पर हम देखते हैं कई तरह की समस्याएं हैं, आप देखते हैं ट्रैफिक की ज़्यादातर प्रॉब्लम रहती है और कच्ची सड़कें भी बहुत है आसपास, आपको लगता है वो उन सब में काम कर पाएंगे?
जी बिल्कुल कर पाएंगी। पार्टी ने उन्हें कुछ सोच समझ कर ही ये जिम्मेदारी दी है कि ये कर पाएंगी, तभी तो उनके ऊपर।
उनके अंदर कैपेसिटी है?
जी बिल्कुल है।
मैं रिया की स्कूल फ्रेंड हूँ, तो मैं आंटी को भी तब से ही देखते आ रही हूँ, 9-10 सालों से।
अच्छा, तो आपने तो एक अलग ही मतलब फेस देखा होगा उनका, तो जिस तरीके से वो घर संभालते हैं, आप स्टडी भी कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि वो क्षेत्र की जो लड़कियां हैं उन्हें भी मोटिवेट कर पाएंगी शिक्षा के लिए?
हाँ, 100% आंटी तो फुल सपोर्ट देती हैं, और आंटी क्योंकि टीचर भी रही हैं तो आंटी को तो पता है इम्पोर्टेंस कितनी ज़रूरी है बच्चों को पढ़ाने की, लड़कियों को पढ़ाने की, और आंटी हमेशा इसी चीज़ पे काम करती भी आई हैं।
तो रिया, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि kamaljeet sehrawat जी जो है 2008 में एमएलए का उन्होंने इलेक्शन फाइट किया था, उसके बाद लगातार वो BJP में रही, तो क्या वो आपको लगता है जब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनेगी तो जिस तरीके से वो आपको संस्कार देते हैं या फिर जिस तरीके से आपको गाइड करते हैं, वो यहाँ पर भी जो बच्चे हैं उन्हें आगे मोटिवेट कर पाएंगे?
डेफिनेटली 2008 से लेके चलो मम्मा इतनी मेहनत कर रही हैं तब वो टाइम निकाल पाई, और अब आज मेहनत के बाद यहाँ पहुँच गई है। हमेशा डाउन टू अर्थ रखा है हमें, तो मेरे को लगता है कि संस्कार देने में तो उन्होंने कोई कमी छोड़ी नहीं है। और आगे भी वो अब मेरे को लगता है और थोड़ा ज़्यादा टाइम निकालने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अब उनकी पोस्ट बड़ी है, थोड़ी ज़्यादा बिजी हो जाएंगी तो फैमिली को ये ना लगे कि टाइम नहीं दे पा रही। तो मेरे को लगता है कि वो अब हमारी तरफ थोड़ा और ज़्यादा इंक्लाइंड होंगी।
तो आज हमने लगातार kamaljeet sehrawat जो कि पश्चिमी दिल्ली मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का BJP की ओर से चुनाव लड़ रही हैं, लगातार अपनी कामों के कारण वह जानी जाती है। हमने उनके घर के लोगों से तमाम तरीके से बात की। अपने लंबे समय से जो है kamaljeet sehrawat को देखा है और उन्हें लंबे समय से आप अपना जो है आशीर्वाद भी देते आए हैं। क्या लगता है इस बार जनता जो है यहाँ के जो लोग हैं उन्हें आशीर्वाद दे पाएंगे, क्या वो यहाँ से जीत पाएगी?
पूरे बहुमत से जीतेगी, रिकॉर्ड तोड़ेगी।
अच्छा,
पूरी दिल्ली में, इंडिया में रिकॉर्ड तोड़ेगी।
हाँ।
उसने शिक्षा के क्षेत्र में हर क्षेत्र में काम किया है और वो एक ऐसी नेता है कि उसकी आज तक मैंने किसी से बुराई नहीं सुनी और वो किसी भी पर्सनल किसी पे अटैक नहीं करती कभी, अपने काम से काम रखती है और मतलब झूठे वादे नहीं करती लोगों से, जो करती है वो कहती है वो करती है।
तो निगम पार्षद के रूप में उन्होंने इतने काम किए, क्या वो सांसद जब बनेंगी तो ऐसे काम कर पाएंगी?
निगम पार्षद के रूप में हाँ जरूर कर पाएंगी। जो उसकी जिम्मेदारी थी एज नगर निगम में, उसने उसको पूर्ण रूप से निभाया है। शिक्षा के क्षेत्र में कोई भी कार्य उसने मतलब जो दिया गया वो किया है और उसने ऐसा कोई कार्य नहीं किया कि कोई आदमी उस पर लांछन लगा दे।
महाबल मिश्रा यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं, उनकी टक्कर पर महाबल मिश्रा आम आदमी पार्टी के जो है वो चुनाव लड़ रहे हैं, पहले भी वो सांसद रहे हैं, कितना बड़ा चैलेंज मानते हैं आप उन्हें?
हाँ तो
कोई चले
चैलेंज क्या, उन्हें लोगों ने काम ही नहीं किया 5 साल का, उसका रिकॉर्ड देखिए उसने 5 साल में क्या काम किया है, सिर्फ अपनी प्रॉपर्टी बनाई है।
हाँ, अच्छा,
हाँ, जनता के लिए बताइए, पूछिए जनता के लिए क्या काम किया है।
कोई जी कुछ काम नहीं किया 5 साल में उन्हें कुछ काम नहीं किया, कुछ भी नहीं जी।
तो आपको लगता है अगर वो सांसद बनती है तो वो काम कर पाएंगे?
बहुत कुछ करेंगे जी, बहुत कुछ, आओ बहुत कुछ।
अच्छा, तो पूरे गांव के लोग उनके साथ हैं।
पूरा क्षेत्र साथ है और उसको पूरा हिंदुस्तान पसंद करता है, ऐसी ऐसी प्रत्याशी है।
पूरा पूरा क्षेत्र है, गाँव गाँव नहीं क्षेत्र।
चलिए,
दिल्ली की बात नहीं, पूरे हिंदुस्तान में उसकी कोई बुराई करने वाला नहीं है।
गांव का कितना साथ मिलेगा उन्हें
सब मिलेगा, गांव उसके साथ है।
और क्या उम्मीद रखते हैं अगर वो सांसद बनते हैं तो कौन से बड़े काम कराए आपके लिए, क्या कहना चाहेंगे आप उनसे?
क्या कहना, जो कराएंगी बढ़िया कराएंगी।
पार्क वगैरह हर तरह से मतलब ध्यान रखती है पूरे गांव का।
अच्छा, तो आप कह रहे हैं विशेष तौर पर जो है पूरे गांव का ध्यान रखती है, लेकिन अगर वो सांसद बनती है तो क्या वो पूरे संसदीय सीट यानी पूरी पश्चिमी दिल्ली का ध्यान रख पाएंगी?
हाँ, विशेष तौर से पूरे गांव का और आसपास। पूरी तरह ध्यान रखेगी और पश्चिमी दिल्ली के साथ साथ पूरे भारत का भी ध्यान रखेंगी।
तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि इस समय विपक्ष जो है वो आरोप लगाता है कि BJP के कोई भी नेता काम नहीं करता, Kamaljeet Sehrawat ने काम किया है।
भाई आरोप प्रत्यारोप तो चलते रहेंगे, आरोप प्रत्यारोप तो चलते रहेंगे।
हाँ,
काम हमारे गांव में बहुत कुछ किया, पार्क वार्क बिल्कुल टनाटन कर दिया, कमेटी हॉल बनाया है और बहुत कुछ किया है।
महाबल मिश्रा भी यहाँ के सांसद रहे हैं और इस समय वो उनकी भिड़त में लड़ रहे हैं, तो आपको लगता है वो उन्हें टक्कर दे पाएंगे?
अरे हमें ना ना, हमारे यहाँ तो कभी महाबली मिश्रा आए नहीं है, ठीक है, और हमें तो लगता नहीं है कोई इनको हरा पाएंगे कोई।
तो आज हमने Kamaljeet Sehrawat जो कि BJP की प्रत्याशी है पश्चिमी दिल्ली से, उन्हें मौका दिया गया है। उनके गांव में आए थे, अमराही गांव उनका है। हमने घर परिवार के लोगों से बात की, गांव के लोगों से बात की और ऐसा नज़र आया कि Kamaljeet Sehrawat जो है अपने नाम से ज़्यादा अपने काम के लिए जानी जाती है। वो लोकसभा चुनाव लड़ने से पहले निगम पार्षद और मेयर भी रह चुके हैं। उन्होंने निगम पार्षद और मेयर रह कर के गांव में बड़े काम किए, जिसके कारण गांव के लोगों का पूरा जन आशीर्वाद और उनका साथ उन्हें मिलता नजर आ रहा है। देखना होगा जब 25 मई को वोटिंग होती है तब गांव के लोग किस पार्टी को और किस प्रत्याशी को वोट करते हैं। 4 जून को मैंडेट आता है तब क्या होगा। आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। मेरे साथ थे मेरे साथी आकाश मेहता, आपके साथ चिराग।